तो गाइस कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि Olmpiya खत्म हो चुका है और सब जितने भी डिवीजन थे सबका रिजल्ट आ चुका है और मेंस फिजिक इन सब के डिवीजन के बारे में हमने ऑलरेडी बात कर चुका है। तो यदि आप वीडियो को नहीं देखा तो जाकर चेकआउट कर लेना वीडियो का। कल मैंने bhuwan Chauhan और बिलाल अली के बारे में बात करा, वो भी वीडियो जाकर चेकआउट कर लेना। तो आज हम बात करने वाले हैं ओपन मेंस bodybuilding की बात करने वाले हैं, जो इस बार देखने को मिला, मतलब जो चैंपियन लास्ट टाइम का जो टाइटल जिन्होंने जीता बिग रेमी, इस बार सीधा फर्स्ट से 5th place पे चले गए। मेरे को ऐसा लगता है कि Olmpiya में I think first time ऐसा हुआ कि कोई एक एथलीट नंबर 1 से सीधा 5 पे चला गया। हाँ, 1 से 2 होता है, इट्स ऑल राइट, 1 से 3 भी हमने देखा है, फिलित वगैरह को देखा है, बट यार ये फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ जहां पे सीधा 1 से सीधा 5 नंबर पे चले गए बिग रेमी। अब गाइज आपने यदि नहीं देखा तो आप देख सकते हो, ये वहां पे कंडीशनिंग था हमारा बिग रेमी का, और इस बार जिन्होंने टाइटल जीता जिस सब लोग जानते होंगे तो इट्स ऑल राइट। यदि जो नहीं जानते तो मैं बता दूं, इस बार का जो विनर है हमारा मेंस bodybuilding का, ओपन मैन bodybuilding का, वो है hadi Choopan. गाइस देखो क्या है ना, बहुत टाइम तक तो समझ में ही नहीं आ रहा था कि चल क्या रहा है। hadi Choopan तो हमेशा मिडिल में ही खड़े थे, फर्स्ट कॉल आउट में ही थे, लेकिन बिग रेमी को हमेशा लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, मतलब कभी लेफ्ट साइड में भेज रहे थे, कभी राइट साइड में भेज रहे थे। तो उसी टाइम ना थोड़ा ना थोड़ा समझ में आ गया था कुछ तो गड़बड़ रिजल्ट में इस बार होने वाला है। और गाइज ऐसा लगा था ना कि इस बार जो मतलब हमारे वहाँ पे का जो जज पैनल था ना वो मतलब नेक्स्ट लेवल, पता नहीं इस बार उनका माइंडसेट बिल्कुल बदल चुका। और मैंने बहुत सारे आर्टिकल्स में और बहुत सारे बड़े बड़े बॉडी बिल्डर से मैंने सुना सुना था, जो पुराने बॉडी बिल्डर हैं ओल्ड स्कूल का, कि जो हमारा Olmpiya का रिजल्ट लास्ट टाइम तक जो आया था ना वो बेसिस मतलब ऑन the basis of आता था कि साइज के अनुसार, कि जिसके बॉडी में मसल मास फुलनेस ज़्यादा हो, साइज ज़्यादा हो, तो उसको जिता दिया जाता था। बट इस बार तो बिल्कुल ही अलग हो गया। देखो बिग रेमी के पास कोई साइज का कमी नहीं था, साइज उनके पास उनके फ्रेम में ऑलरेडी अच्छा खासा था। कंडीशनिंग की यदि बात करेंगे तो कंडीशनिंग में कहीं ना कहीं as a comparison to hadi Choopan कहेंगे तो कहीं ना कहीं कंडीशनिंग में वो वहां पे मार खा गए, जिसके वजह से सीधा 5। यार मेरे को समझ में नहीं आता, सेकेंड भी छोड़ दो, थर्ड भी छोड़ दो, यहाँ तक कि निक वॉकर थर्ड ला दिया, बट उनका जो प्लेसिंग हुआ वो फिफ्थ हुआ। रियली बताऊं, जब जज उनको ना लेफ्ट राइट कर रहा था ना उस समय, मतलब उनके चेहरे पे ना बहुत ही ज्यादा सैडनेस दिख रहा था, मतलब बहुत टेंशन में ऐसा लग रहे थे। बिग रेमी को समझ में आ रहा था उसी टाइम से ना कि आज तो कुछ तो गलत होने वाला है मेरे साथ। और यार सच्ची बताऊं, कोई भी एथलीट्स जो है चैंपियन ऑलरेडी 2 टाइम्स का, तीसरा बार इन्होंने जीतने के लिए, और बहुत कॉन्फिडेंस के साथ इन्होंने बोला था अभी कुछ टाइम पहले कि इस बार मतलब ये टाइटल, क्योंकि इस बार लास्ट टाइम इन्होंने बोला था कि लास्ट टाइम मेरा बहुत अच्छा कंडीशन नहीं था तो भी हमने उस टाइटल को जीता। कंडीशनिंग में वही साइज था, मसल मास, बट जो कंडीशनिंग की बात करा ना वो नहीं था, तो भी उन्होंने टाइटल को लास्ट टाइम जीता। और इस बार तो बहुत अच्छा खासा इन्होंने इंप्रूवमेंट करा था। आपने देखा होगा इनका ना तो गट्स ऑफ वैक्यूम पोज कर रहे थे बिग रेमी, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं इनका बेस्ट का रेशियो भी सही था, शोल्डर में राउंडनेस की बात करेंगे, बहुत मतलब ओवरऑल यदि बात करते हैं ना तो कोई कमी नहीं था, लेकिन मतलब वही कंडीशनिंग में चुक गए। और आप थोड़ा हार्डी चोपन के भी देख सकते हो, तो हार्डी चोपन के क्या है, सब कुछ मतलब कंडीशनिंग ठीक था, बॉडी बहुत टाइट और हार्ड भी लग रहा था, लेकिन यार इनका ना ऑलरेडी इनको भी पता है, सब लोग जानते थे, नहीं जानते तो आप लोग कंट्रोवर्सी मत बनाना, आप लोग नहीं जानते हो तो पता कर लेना कि उनका जो आर्म्स है, शोल्डर है ना, वो उनका बिग पॉइंट है। तो जो कि ऐसा नहीं है कि एक साल में उन्होंने बहुत कुछ इंप्रूवमेंट करा, लास्ट टाइम जो था कुछ वैसा ही था, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा इंप्रूवमेंट दिख रहा था कंडीशनिंग के मामले में और थोड़ा बहुत साइज के मामले में, बट वही हुआ, मतलब इस बार जज का जो मूड था बिल्कुल घूम गया और इस बार उन्होंने जो फोकस किया वो उन्होंने फोकस किया कंडीशनिंग पे, जिसके वजह से बिग रेमी चले गए 5th place पे और हार्डी चोपन ने टाइटल को जीत लिया। मतलब ये चीज़ तो बिग रेमी भी नहीं है, और रियली बताऊं, और बीच में एक ऐसा भी टाइम आया जब उनको ना बीच में खड़ा किया था ना, बहुत ही ज़्यादा वो खुश हुए, उनको लग रहा था कि मतलब अब फिर से उल्टा होने वाला है सब कुछ, लेकिन फिर वही है कि एट लास्ट मतलब उनको 5th place दिया गया। देखो कमाल इस बार तो इन्होंने करा, निक वॉकर ने करा। रियली बताऊं ये था फुल कॉन्फिडेंस में थे, इनको थर्ड मतलब हमेशा हार्डी चोपन के बगल में खड़े थे, उनको वहां से साइड नहीं करते, मतलब वहीं पे खड़ा था, इनको लग रहा था कि इस बार का तो ओलंपिया मैं ही जीत कर जाऊंगा फुल कॉन्फिडेंस के साथ, और कहीं ना कहीं अच्छा खासा इंप्रूवमेंट भी करा, जिसके वजह से इन्होंने ठीक ठाक बढ़िया लाइक प्लेसिंग थर्ड बहुत अच्छा इन्होंने सिक्योर करा। और सबसे टेंशन तो मेरे को सबको दुख हुआ बिग रेमी को लेकर, उनको खुद दुख है, बट आफ्टर शो उन्होंने एक वीडियो बनाया जिसमें उन्होंने कहा कि I will back, ठीक है, रिजल्ट जो है उनके पक्ष में नहीं गया जैसा कि सोचा था। सच्ची बताऊं पूरा मेरे को लगता है दुनिया सोच रखा था कि बिग रेमी ही इस बार भी, क्योंकि यार सब कुछ था उनके पास, लेकिन इस बार कंडीशनिंग पे गेम चला गया और बिल्कुल जज ने, मेरे को तो लग रहा था स्टार्टिंग से भी थोड़ा सा कि नहीं हार्डी चोपन भी डिजर्व कर रहे थे यार, क्योंकि देखो साइज कंडीशनिंग ठीक ठाक लग रहा था उनका भी बढ़िया, मतलब कंडीशनिंग तो बहुत टॉप नॉच का था, बॉडी बहुत हार्ड और टाइट दिख रहा था, जिसकी वजह से इस बार उन्होंने शो को जीता, तो अच्छा ही लगा। तो हम Singh Fitness Era टीम की तरफ से congratulation to Hadi Choopan, Big Ramy, everyone जो भी टॉप 5 में हमारे सारे एथलीट्स थे। लेकिन थोड़ा सा एक चीज़ से मेरे को समझ में नहीं आता है कि टॉप 5 को ही हमेशा मतलब जो भी है कैश प्राइस टॉप 10, मेरे मेरे को ऐसा लगता है कि टॉप 10 का भी वैल्यू होना चाहिए, क्योंकि पता है क्या, अब जो भी लोग हैं ना वो सिर्फ टॉप 5 के बारे में बात करते हैं, टॉप 10 का तो कोई मतलब नाम ही नहीं है। तो फिर मतलब क्या समझ में नहीं आता, फिर टॉप 10 टॉप 15 ये फिर क्यों करते हो जब वैल्यू सिर्फ टॉप 5 का है। तो बात करना कैश प्राइस जो भी है आप सब कुछ, चलो प्राइस वगैरह तो जो भी कैश प्राइस था ठीक ठाक बढ़िया है, इस आ, मतलब कुछ टाइम से देखता हूँ बहुत अच्छा खासा कैश प्राइस मिलता है, तो सब कुछ ओवरऑल यदि देखा जाए तो ठीक ठाक है, बट कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो कुछ तो सोचना चाहिए था कि टॉप टेन तो कम से कम होना चाहिए था। अरे यार हमारे कुछ और भी एथलीट्स थे, जैसे हंटर लबराडा था, तो उन लोगों का तो प्लेसिंग दूर चला गया। एंड्री जोगडर हंटर हंटर लबराडा में अच्छा खासा चला। मैं बताता हूँ लास्ट टाइम हंटर लबराडा का जो था वो प्लेसिंग था फोर्थ, बट इस बार सीधा सेवन्थ प्लेस पे चले गए। तो इस बार बहुत अप डाउन हुआ, तो बहुत ही मजा आया देखकर। अब नेक्स्ट टाइम देखेंगे कि एथलीट्स किस तरीके से तैयार कंडीशनिंग, साइज, कंडीशनिंग और प्रोपोर्शन के साथ उतरेंगे। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा, एंड वीडियो पसंद आए तो please don't forget to subscribe, channel को सब्सक्राइब करना। अभी वीडियो जो आने वाला है क्लासिक फिजिक के ऊपर वीडियो आने वाला है, तो आप लोग चैनल को बेल आइकन को दबाकर रखना ताकि update सबसे पहले आपके पास पहुंचे। मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।